हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, class-12th chemistry Ncert में Chapter-7 चल रहा है और आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखने वाले हैं एल्कोहल का निर्जलीकरण और एल्कोहल का हैलोजनीकरण। दो चीजें आप सीखेंगे क्योंकि एल्कोहल की रासायनिक अभिक्रिया थोड़ा सा लंबा चौड़ा है। बनाने की विधि को हमने एक ही वीडियो लेक्चर में प्रोवाइड कर दिया था, लेकिन 20 से 25 मिनट के लेक्चर में हम दो अभिक्रियाओं को समझा पाते हैं जो कि बेसिक से समझाने की कोशिश करते हैं। यदि मान लीजिए चाहें तो तीन अभिक्रिया भी कर सकते हैं, लेकिन अभी मुख्य रूप से आज का टास्क है एल्कोहल का निर्जलीकरण और साथ में देखेंगे एल्कोहल का हैलोजनीकरण। सबसे पहले आपको ये तो ये पता होना चाहिए एल्कोहल है क्या। यदि एल्किल ग्रुप के साथ OH जुड़ा है तो आपका एल्कोहल है। एल्कोहल में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक तीनों प्रकार के एल्कोहल को जानना जरूरी है, क्योंकि डायरेक्ट हम यदि अभिक्रिया कराएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए, जैसे हमारे पास एक एल्किल ग्रुप है, यहाँ पे मैं कहता हूँ सी एच टू और फिर इसके साथ मान लीजिए सी एच टू, यहाँ पे सी एच थ्री कर लेते हैं, सी एच टू ओ एच, तो ये आपका एक प्राथमिक एल्कोहल है, ठीक है। और इस ओ एच, देखिए थोड़ा सा समझिएगा, ओ एच से जुड़ा पहला कार्बन ये अल्फा कार्बन कहलाता है और दूसरा कार्बन आपका बीटा कार्बन कहलाता है। ध्यान रखिएगा, जो भी हमारा क्रियात्मक समूह है ओ एच, उससे जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा कार्बन और दूसरा जो कार्बन है वो बीटा कार्बन कहलाएगा, फिर तीसरा गामा कार्बन। अब जैसे बच्चों यहाँ पे मैं द्वितीयक एल्कोहल की बात करूं तो सी एच ओ एच है और इसके साथ दो एल्किल ग्रुप होंगे, एक आपका ये सी एच थ्री हो गया, एक आपका ये सी एच थ्री हो गया, तो दो एल्किल ग्रुप हो गए। तो अब यहाँ पे आपका अल्फा कार्बन ये हो गया, बीटा कार्बन ये हो गया, चाहे आप इसको भी दे दें, ठीक है। अब ऐसे ही बच्चों हम यहाँ पर ये आपका कार्बन है, इसके साथ यदि तीन एल्किल ग्रुप जुड़ जाएं, ये आपका C H three, C H three और सी एच थ्री, तो ये तृतीयक एल्कोहल कहलाया। अब इसमें अल्फा बीटा कार्बन, तो ये आपका अल्फा कार्बन हो गया। अब इनमें से किसी को आप बीटा दे सकते हो, दूसरे कार्बन को बीटा कार्बन, क्योंकि अभी आप एल्कोहल का निर्जलीकरण करोगे। निर्जलीकरण का मतलब ये होता है कि जल के अणु का टूटकर निकलना। अब वैसे भी भाई साहब किसी से मतलब अंदर से कुछ चीजें निकालना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, गर्म करना पड़ेगा। तो चाहे हम प्राथमिक एल्कोहल की बात करें, चाहे द्वितीयक एल्कोहल की बात करें, चाहे तृतीयक एल्कोहल की बात करें, इन सबको हम गर्म करेंगे तो हमें जल का अणु मिलेगा। अब जल का अणु कैसे मिलता है, तो थोड़ा सा यहाँ पर याद रखना पड़ेगा कि जो हमारा ओ एच है, यहाँ पर देखिए ओ एच है, ये क्या करता है, बीटा कार्बन से हाइड्रोजन को लेता है। बीटा कार्बन, जैसे यहाँ पर ये बीटा कार्बन यहाँ से हाइड्रोजन को लेगा, यहाँ का जो OH ग्रुप है बीटा कार्बन के हाइड्रोजन को लेगा, यहाँ का जो OH है बीटा कार्बन के हाइड्रोजन को लेगा और H2O के रूप में अलग हो जाएगा, जल का अणु निष्कासित हो जाता है। OH समूह के साथ बीटा हाइड्रोजन परमाणु निकलता है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान ये देखना है कि भाई साहब OH से जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा कार्बन और इससे जो भी हाइड्रोजन जुड़े होंगे वो अल्फा हाइड्रोजन कहलाएंगे। ऐसे बच्चों बीटा कार्बन से जुड़े हुए जो भी हाइड्रोजन होंगे वो बीटा हाइड्रोजन कहलाएंगे। तो ये चीज आपको क्लियर रखना है। तो देखो जरा, एल्कोहल का निर्जलीकरण सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किए जाने पर, किसको? एल्कोहल को गर्म किए जाने पर, एल्कोहल से एक अणु जल के निकलने से एल्कीन बनता है। मतलब एल्कोहल से जब जल का अणु निकलता है तो एल्कीन बनता है। उस पर हम बिल्कुल डीप में चर्चा करेंगे, आप बिल्कुल परेशान ना हो। यह अभिक्रिया एल्कोहल का निर्जलीकरण कहलाती है। OH समूह के साथ बीटा हाइड्रोजन परमाणु निकलता है। अब आपके मन में एक सबसे बड़ा प्रश्न यही होता है कि प्रश्न कैसे पूछा जाता है। तो बच्चों सीधा क्वेश्चन आता है कि एल्कोहल के निर्जलीकरण को समझाइए, एल्कोहल के हैलोजनीकरण को समझाइए, सीधा आ जाता है। या कि आ जाएगा आपका एल्कोहल से आप एल्कीन बनाओ, ठीक है, ऐसा आ सकता है, डायरेक्ट आ सकता है कि भाई द्वितीयक एल्कोहल से क्या होता है जब एल्कोहल को हम H2SO4 की उपस्थिति में गर्म करते हैं, क्या होता है जब, ऐसा क्वेश्चन पूछ देगा ना, क्या होता है जब कि जब अपन एल्कोहल को H2SO4 की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो फिर एल्कीन बनता है, एल्कीन में द्विबंध होगा कार्बन कार्बन के बीच और जल का अणु निकलता है। निर्जलीकरण, जब भी आप निर्जलीकरण पढ़ोगे मतलब निर्जली यानी जल का निकलना, ठीक है, जल का निकलना। जैसे आप पढ़ते हो बच्चों हैलोजनीकरण, हैलोजनीकरण मतलब हैलोजन परमाणु का जुड़ना, करण मतलब होता है ग्रहण होना, ठीक है, तो करण का मतलब ग्रहण, तो जब हैलोजनीकरण होता है मतलब हैलोजन परमाणुओं का जुड़ना। और इसके यदि हैंड रिटन नोट्स लेना बच्चों तो कांटेक्ट कर लेना आप लोग छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम रासायनिक अभिक्रिया को देखते हैं बच्चों। ये आपका सी एच थ्री है, सी एच टू ओ एच, इसको आप बताओ ये प्राथमिक एल्कोहल, सबको पता है ये प्राथमिक एल्कोहल। यदि सी एच थ्री और ये सी एच थ्री और इसमें बच्चों यहाँ पे आपका सी एच ओ एच, तो ये द्वितीयक एल्कोहल है। पहले इस अभिक्रिया को देखते हैं, फिर तृतीयक एल्कोहल की बात करते हैं। ये जो दोनों अभिक्रियाएं होती हैं ना बच्चों, वो H two S O four की उपस्थिति में होती हैं। इसकी उपस्थिति में 100, यहाँ पर ये 170 डिग्री सेल्सियस लगभग टेम्परेचर पर होता है और ये लगभग ये 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर हो जाता है, ठीक है। और जो तीसरा है वो लगभग 80 डिग्री सेल्सियस पर ही संपन्न हो जाता है। अब देखिएगा हम भाई साहब क्या बोल रहे थे आपको कि जो OH है ना, वो बीटा हाइड्रोजन मतलब यहाँ के हाइड्रोजन को उठाता है। तो यहाँ पर बचेगा आपका C H two single bond C H two. अब कार्बन और कार्बन के बीच कितना बंध होता है बच्चों? यहाँ पे टोटल चार बंध हो सकता है, मतलब कार्बन की संयोजकता चार होती है। तो इस कार्बन की देखिए तो दो हाइड्रोजन और एक तीन, तो यदि हम यहाँ पर डबल बॉन्ड लगा दें तो इसकी वैलेंसी कंप्लीट। OH जो है यहाँ से H को उठाया और बना दिया H2O। क्या बना दिया बच्चों? H2O। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे क्या बना दिया, H2O। अब ये अपक्रिया कंप्लीट हो गया। ऐसे ही ये किसके उपस्थिति में हो रहा है? H2SO4। किसके उपस्थिति में हो रहा है बच्चों? H2SO4। यहां पर आप देख लीजिए, थोड़ा सा समझिएगा, ये जो OH है ना बच्चों, ये यदि अल्फा कार्बन है तो ये बीटा कार्बन होगा, तो इसका हाइड्रोजन बीटा हाइड्रोजन, जैसे यहाँ पे ये अल्फा कार्बन तो ये बीटा। तो बच्चों इसमें क्या होगा देखिएगा, यहाँ पे जो OH है बीटा कार्बन से एक हाइड्रोजन ले जाता है। तो देखिएगा थोड़ा सा, यहाँ पर आपका मान लीजिए CH2 बचेगा और ये आपका CH ही है ऑलरेडी, और यहाँ पे आपका CH3 है, ठीक है, प्लस आपका H2O बाहर हो गया, वो अलग मैटर है। अब यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच बंध देखिए, इस कार्बन की वैलेंसी टोटल चार होती है, तो एक दो और एक हाइड्रोजन तीन। यदि यहाँ पर आप डबल बॉन्ड लगा दो तो ये आपका हो गया बच्चों चार। हर कार्बन की बंध चार होनी चाहिए। इस कार्बन में दो हाइड्रोजन और दो ये, तो चार हो गया। तो देखो जरा, यहाँ भी कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध है, मतलब एल्कीन बना। यहाँ भी कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध है, मतलब एल्कीन का निर्माण हुआ। अब इसी प्रकार से हम तृतीयक एल्कोहल की बात करते हैं बच्चों। तृतीयक एल्कोहल में पहचान क्या होता है कि जो हमारा OH है इसके साथ तीन एल्किल ग्रुप जुड़ा है। जैसे यहाँ पे CH3, ये CH3, ये CH3, तीन एल्किल ग्रुप है बच्चों। और सेम प्रोसेस है, अभिक्रिया में कोई छेड़खानी नहीं, लगभग ये 80 डिग्री सेल्सियस तापमान पर संपन्न हो जाता है H2SO4 की उपस्थिति में। जो OH है वो किसी बीटा हाइड्रोजन को उठाएगा, जैसे यहाँ से उठा दूं चाहे यहाँ से उठा दूं, मेरी इच्छा है जहाँ से उठाना चाहता हूँ। जैसे मैं कहता हूँ CH2 यहाँ से उठा दिया एक हाइड्रोजन, अब बचा ये कार्बन, इधर ये CH3 complete है, नीचे भी CH3 complete है, और OH यहाँ से H को लेकर के H2O के रूप में हो गया। तो अब बच्चों इस कार्बन कार्बन की भी बैलेंसी कंप्लीट नहीं है, तो मैंने डबल बॉन्ड लगा दिया। तो ये मेरा देखो जरा, प्राथमिक एल्कोहल भी एल्कीन दिया, द्वितीयक एल्कोहल भी एल्कीन दिया और तृतीयक एल्कोहल भी एल्कीन देता है। यहाँ पर आप थोड़ा सा डीप में यहाँ पर समझिएगा कि देखिए कोई भी हमारा एक कार्बन अल्फा कार्बन है, यहाँ पे दिखाया गया है कि OH जिस कार्बन से जुड़ा है अल्फा कार्बन, इससे जुड़ा हुआ दूसरा कार्बन बीटा कार्बन, और इससे जो जुड़ा हाइड्रोजन तो बीटा हाइड्रोजन। ये जो है बच्चों इस प्रकार से संयोग करता है। ये जो H है ना, है ना, ये H है, यानी OH समूह जो है वो बीटा हाइड्रोजन को उठा करके H2O बना देता है और ये कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध लग जाता है। यही आपका बच्चों मेन रूप से रिएक्शन है।
ठीक है, निर्जलीकरण में जल के अणु का बाहर निकालना। प्राथमिक एल्कोहल में यहाँ से एक एच को बीटा हाइड्रोजन को उठाया, एच टू बनाया तो आपका ये एल्कीन ग्रुप बन गया। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। जब हम बात करते हैं द्वितीयक एल्कोहल की, यहाँ पर आप देखो द्वितीयक एल्कोहल में एक हाइड्रोजन यहाँ से निकाला तो मान लीजिए यहाँ पे सी एच टू बचा, तो सी एच थ्री है, सी एच है, ये सी एच टू बचा, एक एच ओ एच के साथ कन्वर्ट होकर के एच टू ओ बना लिया। ठीक है, तो ये कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध हमको लगाना पड़ेगा बैलेंसी के आधार पर। इसी प्रकार से जब तृतीयक एल्कोहल की बात करते हैं बच्चों, तो आप कहीं से उठा लो, यहाँ पर पूरा बैलेंसी कंप्लीट नहीं है। जैसे सी एच थ्री है, ये कार्बन है, एक सी एच थ्री और जोड़ना पड़ेगा आपको यहाँ पे। ठीक है, तो ये सी एच थ्री हमने जोड़ दिया। अब कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध, क्योंकि यहाँ से एक हाइड्रोजन को उठाकर ओ एच एच टू ओ में कन्वर्ट हो गया। इस प्रकार से निर्जलीकरण है। ठीक है, आसानी किसमें है? जिसमें कम टेम्परेचर लगता है। बताओ किसमें कम तापमान लगा? तृतीयक एल्कोहल में। तो किसका निर्जलीकरण आसान है बच्चों? तृतीयक एल्कोहल का। तो सबसे आसानी से निर्जलीकरण तृतीयक एल्कोहल का सरलता से, फिर द्वितीयक, फिर प्राथमिक। यदि क्रम आ जाए ऑब्जेक्टिव का कि एल्कोहल में निर्जलीकरण का क्रम सही है, सरलता से निर्जलीकरण किसका होता है? पहले तृतीयक एल्कोहल का, फिर द्वितीयक का, फिर प्राथमिक एल्कोहल का। ये निर्जलीकरण का क्रम है, यानी तृतीयक एल्कोहल का निर्जलीकरण पहले हो जाता है, आसानी से हो जाता है, फिर द्वितीयक एल्कोहल का, फिर प्राथमिक एल्कोहल का। देखिए पहला अभिक्रिया एल्कोहल का निर्जलीकरण अभिक्रिया आपने समझा है केवल और केवल 10 मिनट में। तो एक अभिक्रिया में समय लगता है बच्चों, इसीलिए तो मैं कहता हूं हमेशा कि मैं कोशिश यही करूंगा कि एल्कोहल में इसमें लगभग लगभग मैं आपको दो अभिक्रिया कराई दूं। जैसे यहां पर अब दूसरा जो हमारा अभिक्रिया है एल्कोहल का हैलोजनीकरण, जिसको हमको बिल्कुल बारीकी से समझना है, ऐसे नहीं कि हवा हवाई में छोड़ देना है, क्योंकि बच्चों ये अभिक्रिया आप लोग बोर्ड एग्जाम तक के लिए तैयारी कर रहे हो। जितना आप प्रैक्टिस करोगे अभिक्रियाओं को उतना आपसे याद होगा। यदि आप सोचोगे कि एक बार पढ़कर हम निकल जाएं तो ये संभव नहीं है, इसलिए प्लीज आप लोग बार बार रिपीट किया करो। अभिक्रियाओं का मेन उद्देश्य होता है बच्चों आपको सीखने का एक आपके मन में होना चाहिए कि हमें ये सीखना है। दूसरी बात, इसमें बार बार आपको प्रैक्टिस करनी है और भैया सुबह शाम इसको आपको थोड़ा सा एक बार पढ़ लेना है। जैसे आप आज जो भी आप पढ़ लो, नोट्स बना लो, उसको दो तीन दिन सुबह शाम आप देखते रहो तो ऑलरेडी आपसे बन जाएगा। तो चलिए बच्चों अब एल्कोहल के हैलोजनीकरण को समझते हैं कि एल्कोहल का हैलोजनीकरण होता कैसे है। पहले शब्द से आप अर्थ निकालो, हैलोजनीकरण मतलब हैलोजन तत्वों का जुड़ना, हैलोजनीकरण मतलब हैलोजन तत्वों का जुड़ना। अब ये जो अभिक्रिया है हमने एक बार आपको पढ़ाया है, लेकिन शॉर्ट फॉर्म में। कैसे? हेलो एल्केन बनाने की विधि में हमने बताया था एल्कोहल से एल्कोहल से हेलो एल्केन कैसे बनाया जाता है? तो हमने लिया था हैलोजन अम्ल। अच्छा, ये हैलोजन अम्ल क्या होता है सर? हैलोजन अम्ल यहां पर मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं, इनकी क्रियाशीलता का क्रम भी बता देता हूं। हैलोजन अम्ल, जब आपका हाइड्रोजन, जब आपका हाइड्रोजन हैलोजन परमाणुओं से क्रिया करे यौगिक का निर्माण करता है, या जो हमारा हाइड्रोजन है और हैलोजन परमाणु है आपस में मिलकर के हैलोजन अम्ल का निर्माण करते हैं। जैसे बच्चों आपका हो गया एच एफ या एच सी एल, आपका एच, एच एफ हो गया, एच सी एल हो गया, एच बी आर हो गया और एच आई होगा, ठीक है, ऐसा। अब इसमें सबसे ज्यादा क्रियाशील कौन होगा बताओ? जिसका आकार ज्यादा होगा। ये देखो क्रियाशीलता का क्रम, ये ज्यादा सक्रिय होगा, इनके बीच थोड़ा सा आकर्षण है, कम है, मतलब एच और आई के बीच जो बंध है थोड़ा सा दुर्बल है क्योंकि आई का आकार बड़ा है। फिर ये क्रम है, ये क्रम है, मतलब इनके क्रियाशीलता का क्रम आपको याद रखना है, हमेशा हमेशा के लिए याद रखना है कि हैलोजन अम्लों की क्रियाशीलता का क्रम यही है बच्चों। सबसे ज्यादा क्रियाशील यदि होगा तो एच आई, फिर उससे कम एच बी आर, फिर एच सी एल, ठीक है, इनकी क्रियाशीलता का क्रम है। ऐसा क्यों होता है, इनके क्रियाशीलता का क्रम का कारण क्या है? तो देखो बच्चों, फ्लोरीन और हाइड्रोजन के बीच प्रबल बंध है, थोड़ा सा क्लोरीन उससे आकार बड़ा हो जाता है तो उतना प्रबल बंध नहीं जितना एच एफ, और जैसे बी आर पर पहुंचे तो और थोड़ा सा आकार बड़ा तो बंध और दुर्बल, और एच आई इसका बंध और दुर्बल, तो जिसका बंध जितना दुर्बल उतना आसानी से वो टूटता है और उतना आसानी से वो सक्रिय होता है। इसलिए इसमें क्रम ऐसा है कि सबसे ज्यादा क्रियाशील है जो हैलोजन अम्ल जो है वो एच आई है, फिर आपका एच बी आर है, फिर उससे कम क्रियाशील एच सी एल है और सबसे कम एच एफ है। तो ये आपके क्रम है हैलोजन अम्लों का। अब इसी प्रकार से एल्कोहल का भी क्रम होता है। जैसे एल्कोहल की क्रियाशीलता का क्रम आपका सबसे ज्यादा सक्रिय होता है थर्ड डिग्री वाला, ठीक है, फिर आपका सेकेंड डिग्री वाला और फिर आपका फर्स्ट डिग्री वाला। इसको मैंने अभी इसके पहले भी जस्ट समझाया था कि जो कम टेम्परेचर ले रहा है वो ज्यादा सक्रिय है, और वैसे भी आपका तृतीयक एल्कोहल थोड़ा सा ज्यादा सक्रिय होता है, ज्यादा क्रियाशीलता होता है। अब यहां पर हम हैलोजनीकरण कराएंगे तो इन हैलोजन अम्लों में होता है हैलोजन परमाणु, ये देखो आई, ये देखो बी आर, ये देखो सी एल, ये देखो एच एफ। तो इन हैलोजन परमाणुओं, इन हैलोजन परमाणुओं को जोड़ना है हैलोजन से। तो हैलोजन में क्रम क्या होता है, आर ओ एच, यही होता है ना, आर ओ एच, ठीक है। अब यहां से ओ एच हटाकर, इस ओ एच को हटाकर यहां पे आई जोड़ दो तो ये ओ एच करेगा क्या, ओ एच जो है एच के साथ जुड़ेगा और एच टू ओ बना देगा। यहां पर भी आपके निर्जलीकरण के जैसे ही अभिक्रिया हो रही बच्चों।
थोड़ा सा प्रोसेस समझिएगा, हर अभिक्रिया आपको आसान लगेगा यदि आप प्रोसेस समझ लेते हैं। अब मैंने कहा भैया मेरे पास आर ओ एच है, ठीक है, इसको मैंने हैलोजन अम्ल से क्रिया करा दी। अब ये ओ एच जो है, एच को उठा करके एच टू ओ बना देगा और आर सी एल बनेगा। अब आप बताओ जरा, ये आपका हेलो एल्केन है कि नहीं है, या एल्किल हैलाइड है कि नहीं है? बिल्कुल है बच्चों। तो हेलो एल्केन बनाने की विधि में मैंने इतना आपको समझा दिया था। इसके जगह आप द्वितीयक एल्कोहल भी ले सकते हैं, इसके जगह आप तृतीयक एल्कोहल भी ले सकते हैं। और ये जो अभिक्रिया संपन्न होती है वो Z N C L two की उपस्थिति में होती है, वो भी निर्जल, बिना पानी का ये सूखा व्यक्ति है, है ना। और वैसे भी भैया यहाँ पे पानी उत्पन्न होता है, तो Z N C L two की उपस्थिति में संपन्न होता है। देखिए जरा, निर्जल जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में एल्कोहल हैलोजन अम्लों से क्रिया करके एल्किल हैलाइड बनाते हैं। हैलोजन अम्ल की क्रियाशीलता एच आई की सर्वाधिक, एच बी आर की सर्वाधिक, उससे कम, और फिर एच सी एल और कम। ये न्यूक्लियोफिलिक क्रियाशीलता का क्रम है, मतलब सीधे नाभिक में अटैक कौन जल्दी से करेगा, वो आयोडीन पहले करेगा, फिर बी आर उससे थोड़ा सा कम, सी एल और सबसे कम। जिसका आकार ज्यादा है वो दुर्बल बंध बनाएगा, उतना आसानी से टूटेगा और उतना ही तेजी से किसी पर अटैक करके बच्चों अभिक्रिया संपन्न करा देता है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर। हम एच सी एल की क्रिया करा दें, चाहे एच बी आर की क्रिया करा दें, चाहे एच आई की क्रिया करा दें, क्रिया कराएंगे प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, तीनों के साथ क्रिया करा के हम यहां पर आपको अभिक्रिया संपन्न करा के देंगे। तो चलिए अभिक्रिया संपन्न कराते हैं हम तीनों, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, तीनों को लेकर चलेंगे। तो आपका प्राथमिक का पहचान क्या होता है बच्चों, जैसे हमारे पास सी एच थ्री है, सी एच टू और ओ एच, ओ एच के साथ जो कार्बन है इसके साथ एक एल्किल ग्रुप है तो प्राथमिक कहलाया। इसी के संगत सी एच थ्री कर दो भैया एल्किल ग्रुप। यदि दो एल्किल ग्रुप हो जाएं तो ये आपका द्वितीयक एल्कोहल कहलाता है, सही है। और इसी के साथ यदि तीन एल्किल ग्रुप हो जाएं, तीन एल्किल ग्रुप, तो ये आपका तृतीयक एल्कोहल कहलाता है। ठीक, सबको हम हैलोजन अम्ल से क्रिया करा रहे हैं, एच सी एल से करा दिए, हैलोजन अम्ल है कि नहीं, एच सी एल से क्रिया करा दिए, एच सी एल। और जब एच सी एल लिए हैं तो Z N C L two लेना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। चलो भैया साइड में हो जाओ, निर्जल Z N C L two. देखिए तीनों अभिक्रिया साथ में इसलिए करा रहे हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो सके। निर्जल Z N C L two, यहां पर भी बच्चों निर्जल Z N C L two, निर्जल Z N C L two. सबको गर्म करेंगे, जहां जल का अणु टूटकर निकलेगा वहां पर थोड़ा सा गर्म करना पड़ेगा। मैंने प्रोसेस क्या समझाया था अभी आपको? प्रोसेस ये था कि यहां से जो आपका OH है ये H को उठा करके H2O बनाएगा, यहां का OH है ये H को उठा करके H2O बनाएगा, यहां का जो OH है H को उठा करके H2O बनाएगा। ठीक, अब बचा क्या बच्चों? सिंपल पोजीशन, यहां पर आपका है मान लीजिए C H three, C H two और OH, ये था आपका, ठीक है। और यहां से H और OH क्या बना दिया, H two O. Sorry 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 sorry, ये OH के जगह आपका OH हट गया तो Cl हो जाएगा भाई साहब। तो यहां पर आप लोग Cl जोड़ लेना, ठीक है, क्योंकि ये जो Cl है ये यहां पर जाकर के अटैक करेगा, नाभिक से डायरेक्ट जुड़ जाएगा और ऐसे सेम प्रोसेस चलेगा। देखिए यहां पर आपका है C H three, C H three, ठीक है, सी एच और बच्चों एच टू ओ बाहर बचा सी एल, तो ये हो गया प्लस एच टू ओ। फिर यहां पर आपका C H three, C H three और ए सी एच थ्री, ठीक है, ये आपका कार्बन है बच्चों, इसके साथ क्लोरीन जुड़ जाएगा और प्लस में आपका हो जाएगा प्लस एच टू ओ, ठीक। इस प्रकार से एल्कोहल का हैलोजनीकरण होता है आसानी से, ठीक है। हमने निर्जल Z N C L two के उपस्थिति में कराया। अभी आप निर्जलीकरण में भी आपने देखा था, बिल्कुल वहां भी जल का अणु निकलता था और वहां पर एल्कीन बनता था, यहां पर हेलो एल्केन बनता है। इसलिए तो हमेशा कहता हूं बच्चों, एक अभिक्रिया दूसरे से रिलेट होता है। यदि आप पीछे का रिएक्शन अच्छे तरीके से तैयार किए हैं तो ये रिएक्शन आपको फिर से रिपीट हो रहा है, तो गारंटेड है कि आपको रट्टाफिकेशन नहीं करना पड़ेगा, आपको समझ में भी आ रहा होगा कि ये क्या हो रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे तरीके से इसे समझ गए होंगे। अब कुछ कंडीशंस पे रासायनिक अपक्रिया संपन्न होती है। वैसे प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक का ये देखो जरा, प्राथमिक एल्कोहल, ठीक है, हमने जो अभिक्रिया कराया बच्चों H O H H two O बना लिया, यहाँ पे H O H H two O बना लिया, यहाँ H O H H two O बना लिया। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक हेलो एल्केन भी मिला। ये प्राथमिक हेलो एल्केन है, द्वितीयक हेलो एल्केन है, ये तृतीयक हेलो एल्केन है। तो इस प्रकार से क्रिया होती है। अब कुछ रासायनिक अभिक्रिया कुछ विशेष परिस्थिति में भी संपन्न होती हैं बच्चों। जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ एच बी आर, जैसे हमको एच बी आर के साथ क्रिया कराना है तो यहाँ पर थोड़ा सा उत्प्रेरक चेंज करना पड़ता है, H two S O four लेना पड़ता है, बाकी सब कुछ सेम है। जैसे हमने कहा एच सी एल की क्रिया कराई तो हमने Z N C L two लिया, इस बार एच बी आर के साथ क्रिया कराएंगे तो थोड़ा सा उत्प्रेरक चेंज करना है, ठीक है, उत्प्रेरक चेंज कैसे करना है, H two S O four लेना है Z N C L two की जगह, बाकी सेम प्रोसेस है। ओ एच एच को लेकर के उठा ले जाऊंगा तुझे मैं डोली से, एच टू ओ बनाकर ले गया भैया, बी आर आकर जुड़ गया। यहां पर आप देखो जरा, ओ एच जो है एच के साथ जुड़ करके एच टू ओ, चले भैया साजन सजनी के घर। अब ओ एच यहां से एच निकल गया एच टू ओ, बाकी क्या है यहाँ पे आपका बी आर जुड़ जाता है, ठीक है, बी आर जुड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, क्या जुड़ेगा बच्चों, बी आर. तो यहां पर सेम प्रोसेस, हमने एच सी एल की क्रिया करा दी, एच बी आर, दोनों में उत्प्रेरक चेंज है, एच सी एल में Z N C L two और यहां पर H two S O four, बाकी सेम प्रोसेस बच्चों। ओ एच एच को उठाया H two, O H H को उठाया H two O, O H H को उठाया एच टू ओ, बाकी बी आर जुड़ गया, वहां पे सी एल जुड़ता था, यहां पर बी आर जुड़ता है। नामकरण कर सकते हो ना भाई, ये एथिल ब्रोमाइड है, यहाँ पे दो नंबर पे जैसे one two three two bromo propane है, यहाँ पर वन टू थ्री तो two bromo meth eth pro but, two bromo two ऐसा कर दो, आ, मेथिल पहले आएगा ना, two methyl two bromo propane, meth eth pro, propane हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, यहां तक क्लियर है। कुछ और विशेष कंडीशन पर हम आपको बता देते हैं, यदि आपको तैयार करना है तो कर सकते हैं। जैसे ये अभिक्रिया संपन्न कराए हमने कहा, एल्कोहल की क्रिया फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से, तो P O C L three बनता है। याद करो भैया, हो सकता है आपको याद आ जाए, याद आ जाएगा आपको। ये अभिक्रिया भी कराया था लाल फास्फोरस की उपस्थिति में एल्कोहल की क्रिया एच आई से, तो आपका क्या बना था यहां पर देख लो आप, ठीक है, ये आपको शायद याद आ जाए पहले पुराने रिएक्शन, यदि आप वहां पर अच्छे तरीके से पढ़े हैं तो यहां पर आपको बिल्कुल फोर्स नहीं लगाना होगा। तो इस अभिक्रिया को आप लोग थोड़ा सा कर लीजिएगा कि एल्कोहल की क्रिया फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से कराते हैं तो हैलो एल्केन ही मिलेगा बच्चों। जैसे C H three C H two है ना, एक क्लोरीन यहाँ पे जुड़ जाएगा, बाकी एक C L H C L के रूप में और एक P O C L three बनाता है। ये आपको है ना P O C L three, इसको याद करना पड़ेगा, P O C L three बनाता है। ऐसे जब thionyl chloride S O C L two से कराते हैं तो C H three C H two, एक क्लोरीन यहाँ जुड़ जाएगा, बाकी एक एच सी एल के रूप में बाहर बचेगा और एस ओ टू बचेगा तो उसको लिख दोगे। सेम रिएक्शन है दोनों, ठीक है। मैं आपको समझा भी देता हूं, नहीं बोलोगे सर आप बस बोल रहे थे कि हम बेहतरीन समझाएंगे लेकिन यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखो C H three C H two O H, ठीक है, यहाँ पर बच्चों पी सी एल थ्री का मतलब यहाँ पर पी सी एल थ्री और सी एल टू, एक एच सी एल यहाँ ले जाता है और एक सी एल यहाँ पे आता है, ठीक। तो बनेगा क्या, C H three C H two, एक क्लोरीन उठा ले गया, एक एच जो है तो वो एच सी एल बनाकर ले जाएगा। अब बचा क्या, पी बचा और तीन क्लोरीन बचा, एक ऑक्सीजन बचा, तो ये P O C L three बन गया।
फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड बनाता है। इसका नाम तो सबको पता है, मेथ एथिल क्लोराइड बच्चों। क्या? Ethyl chloride. जब थायोनिल क्लोराइड से कराते हैं क्रिया, C H three C H two O H है और आपको कराना है S O C L two से, तो एक क्लोरीन यहाँ पे जुड़ेगा और एक क्लोरीन एच के साथ, तो बचा क्या? C H three C H two C L हो गया, एक एच सी एल बाहर हो गया और आपका बचा S O two, S O two sulphur dioxide. इस तरीके से रिएक्शन होता है। और लाल फास्फोरस की उपस्थिति में क्रिया कराते हैं तो एल्केन बनता है। एल्केन का मतलब एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन निकल जाए, खत्म कहानी, तो आपका एल्केन बन जाता है। तो ये हैलोजनीकरण था। और आप लोग दो चीज आप समझ गए हैं, निर्जलीकरण और हैलोजनीकरण। उम्मीद करता हूं बच्चों वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल में यदि पहली बार आए हैं और यदि इसका नोट्स नहीं लिए तो अभी आप नोट्स ले सकते हैं। कंटेक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कंटेक्ट करके बच्चों नोट्स, नोट्स ले लें और प्रॉपर रूप से तैयारी करते चलें। और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक है, आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।